चलिए आज हम लोग फिर पढ़ते हैं एक्सरसाइज 3.5 का सवाल नंबर चार का चौथा, ठीक है। तो इसको समझना है, सवाल नंबर चार का चौथा आपके बुक में होगा, देख लीजिएगा, class 10th का बुक में होगा, देखिए निकालिए और देखिए कि कहता है एक राजमार्ग पर दो स्थान ए और बी 100 किलोमीटर की दूरी पर है। एक कार ए से तथा दूसरी कार बी से एक ही समय चलना प्रारंभ करती है। यदि ये कारें भिन्न भिन्न चालों से एक ही दिशा में चलती है तो वे पाँच घंटे बाद मिलती है। यहाँ तक तो लिखा हुआ है, लेकिन इसके बाद किताब में क्या कर दिया गया है, थोड़ा सा जो है ना यहाँ पर मिसप्रिंट है, यहाँ लिखना, यहाँ पर छुटा हुआ क्या है कि यदि वे भिन्न भिन्न चालों से विपरीत दिशा में चलती है तो एक घंटे बाद मिलती है, ये लिखना पड़ेगा। यदि वे भिन्न चालों से विपरीत दिशा में चलती है तो एक घंटे बाद मिलती है। तो दोनों कारों की दूरी, दोनों कारों की चाल ज्ञात कीजिए, दोनों कारों की चाल ज्ञात कीजिए। मान लीजिए कोई राजमार्ग है, कोई रोड है, उस पर दो बिंदु है, एक ए है और दूसरा बी है, ये रोड है, और ए से एक गाड़ी चलना, दोनों के बीच में 100 किलोमीटर की दूरी है। कोई गाड़ी ए से चल रही है और कोई गाड़ी बी से चल, चल रही है और गंतव्य स्थान सी है। तो दोनों गाड़ी एक ही दिशा में चल रही है तो कहता है कि पाँच घंटे बाद मिलती है, ठीक है। एक ही दिशा में चल रही है तो दोनों गाड़ी पाँच घंटे बाद मिलती है। तो हमको कहता है चाल ज्ञात कीजिए गाड़ी। तो लिखते हैं माना कि जो गाड़ी ए से चलेगी तो लिखेंगे माना कि गाड़ी जो ए से चलती है गाड़ी ए की चाल बराबर एक्स किलोमीटर प्रति घंटा, गाड़ी बी की चाल बराबर वाई किलोमीटर प्रति घंटा। तो एक ही दिशा में चल रही है गाड़ी और दूरी कितना है, 100 किलोमीटर है, और समय क्या कितना घंटा है, पाँच घंटा लगता है। तो क्या लगेगा, दूरी बराबर चाल गुना समय होता है, सूत्र जान लीजिए, आप लोग जानते ही होंगे। तो प्रश्न से कहता है कि पहली गाड़ी को भी पाँच घंटा लगता है और दूसरी गाड़ी को भी पाँच घंटा लगता है, दिशा एक ही है तो दूरी एक ही दिशा में जाए तो घटेगा ना। तो x माइनस वाई, तो कितना घंटा लगता है, चाल गुना समय। तो ये x पहली गाड़ी का चाल है और y जो है दूसरी गाड़ी का चाल है, तो चाल गुना समय, तो दोनों में आप पाँच से गुना कर सकते हैं, तो हो गया five x minus five y बराबर एक सौ किलोमीटर। तो आप पाँच को कॉमन ले लीजिए, एक्स माइनस वाई बराबर एक सौ किलोमीटर, एक सौ, आप एक्स माइनस वाई बराबर एक सौ बटे पाँच, बीस पंचे सौ, तो एक्स माइनस वाई बराबर बीस आया।
कंडीशन नंबर टू यहाँ लिखेंगे पुनः प्रश्न से, कहता है कि यदि वे गाड़ी है ना भिन्न चालों से चलती है और विपरीत दिशा में आती है, ठीक ना, विपरीत दिशा में, एक गाड़ी अब इधर से जाएगी इधर और ये गाड़ी इधर से मान लीजिए, तो एक घंटे बाद मिलती है। कितने घंटे बाद मिलती है? एक घंटे बाद मिलती है। तो चाल गुना समय, तो एक से आप गुना करो या, या भाग दो तो फर्क तो पड़ता नहीं है। तो x प्लस वाई बराबर एक घंटा यदि एक सौ, दूरी सेम है, ये समीकरण पहला था, ये समीकरण दूसरा निकला। अब समीकरण एक और दो आ गया तो हम हल कर देंगे समीकरण एक तथा दो से। यहाँ थोड़ा बोर्ड पर थोड़ा कम जगह है, इधर कर लीजिए। समीकरण एक तथा दो से, समीकरण एक है x माइनस वाई बराबर बीस, समीकरण दो है x प्लस वाई बराबर एक सौ, यहाँ माइनस, यहाँ भी माइनस और यहाँ भी माइनस, ये कट गया, ये जुट गया, माइनस टू वाई बराबर माइनस अस्सी, वाई बराबर माइनस अस्सी बटे माइनस दो, माइनस माइनस गायब, चालीस दूनी अस्सी, वाई बराबर चालीस आया। वाई का मान आप किसी भी समीकरण में रख दीजिए, चाहे समीकरण एक में रखिए कि समीकरण दो में रखिए, कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो चलिए हम लिखते हैं एक्स का, वाई का मान, तो वाई का मान समीकरण एक में रख देते हैं। समीकरण एक में रखने पर तो भाई समीकरण एक क्या है, x minus y, x minus y बराबर बीस, तो x माइनस चालीस बराबर बीस, इधर चालीस माइनस में है तो उधर जाएगा प्लस में होगा, बीस प्लस चालीस एक्स बराबर साठ। तो x बराबर साठ, गाड़ी ए की चाल क्या हो गया, x बराबर साठ है, गाड़ी ए की चाल वहाँ हम लिखे थे ए की चाल बराबर x किलोमीटर प्रति घंटा लिखे थे ना, तो कितना हो गया, यानी गाड़ी ए की चाल हो गया साठ किलोमीटर प्रति घंटा और गाड़ी बी की चाल बराबर चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। यही ज्ञात करना था, ठीक ना। कहता है दोनों गाड़ी की चाल ज्ञात कीजिए, तो अब आप देख लीजिए दोनों गाड़ी की चाल ज्ञात हुआ या नहीं हुआ। समझ में आ गई बात, है ना।